हेलो दोस्तों, तो आज हम समझने वाले हैं थ्रेड्स के बारे में। तो थ्रेड्स की मेन डेफिनेशंस जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है वो आज हम समझेंगे। ओके, तो मैं स्टार्ट करने वाला हूं। सबसे पहले हम समझते हैं कि मेजर डायमीटर क्या होता है। देखिए, ये एक थ्रेड का हमने डायग्राम बनाया है, तो इसमें हमारे पास मेजर डायमीटर कौन सा है? तो मेजर डायमीटर, इसकी डेफिनेशन भी साथ करें, it is the largest diameter of screw thread. तो हमारे पास लार्जेस्ट डायमीटर ये होता है मेरे भाई, ये ये होता है लार्जेस्ट डायमीटर। तो ये सबसे बड़ा डायमीटर है, तो ये हम क्या कहेंगे इसको, major diameter. Okay, major dia बोलेंगे इसे। ओके, और ये इसमें हमारे पास नेक्स्ट जो आता है वो है minor diameter. Minor diameter, it is the smallest diameter of screw thread. तो हमारे पास स्मॉलेस्ट की बात करें तो ये देखिए, ये स्मॉलेस्ट है, यहां से यहां तक का ये जो हमारे पास डायमीटर होगा वो क्या होगा हमारे पास स्मॉलेस्ट, और इसको हम कहेंगे minor diameter, minor dia, minor dia. Okay, next हम चलते हैं pitch diameter. It is the mean और average of major and minor diameter. तो हमारे पास इन दोनों का मीन लेना है, हमें एक तरह से सेंटर पॉइंट हम कहते हैं। तो इन दोनों के बीच का यह पॉइंट, एक्चुअली क्या होता है कि यहाँ पे पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट बनता है, तो वो आपको अलग एक वीडियो में समझाने की कोशिश करूंगा पूरा इसका। तो ये मेरे पास क्या है, ये यहां से इस पॉइंट से लेके ओके और इस पॉइंट तक का ये हमारे पास जो डायमीटर होगा, ये हमारे पास जो डायमीटर होगा उसको हम क्या कहेंगे, पिच, पिच डायमीटर। उसको हम क्या कहेंगे, पिच, उसको हम क्या कहेंगे, pitch diameter, pitch, pitch diameter. Okay, उसको हम क्या कहेंगे, pitch diameter. Okay, pitch dia बोल देंगे उसे, पिच डायमीटर है। तो तीन तरह के डायमीटर हमारे पास हो गए। नेक्स्ट है पिच। देखिए पिच क्या है, it is the distance from one point of the thread to the corresponding point on the next thread. It is axial distance from root to root और क्रेस्ट टू क्रेस्ट। अब देखिए डेफिनेशन इंग्लिश में जब आ जाती है तो हम घबरा जाते हैं कि ये क्या आ गया, ये क्या आ गया। कुछ नहीं भाई, देखो आपने क्रिकेट में पिच देखी है, क्रिकेट में पिच देखी है, तो यहां हम विकेट्स लगा देते हैं, यहां पे विकेट्स लगा देते हैं, तो विकेट टू विकेट का डिस्टेंस जो होता है वही तो हमारे पास पिच बोल देते हैं, हम इसे पिच बोल देते हैं। तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का डिस्टेंस और कोरस्पॉन्डिंग मतलब वही सेम कि आपने यहां से शुरू किया तो यहां तक का डिस्टेंस, यहां तक का डिस्टेंस, तो इसको हम क्या कह देंगे, पिच।
इसको हम क्या कह देंगे, पिच। ये सेम होता है चाहे आप इसका देखें चाहे आप इसका देखें। मैं इस पॉइंट से इस कॉरस्पॉन्डिंग नेक्स्ट पॉइंट तक का देखूं तो ये भी पिच कहलाएगा। पिच ये भी है ये भी है, कोई डिफरेंस नहीं है इसमें, पिच वही रहने वाला है। नेक्स्ट देखते हैं लेड या लीड। ओके, कोई इसको लीड बोलता है, कोई लेड बोलता है, कोई लेड लेड बोलता है, जो भी आप बोलना चाहें आपको समझ आना चाहिए। It is defined as the distance with which a screw thread advances axially in one rotation of the nut. देखिए मेरे भाई, बड़ा ही सिंपल सा है, बड़ा ही सिंपल सा, और दिमाग पता नहीं क्यों इतना ज्यादा हम खर्च करते हैं इसमें। ये हम नट लगाएं, देखो नट एंड बोल्ट हमारे पास है। मैं इसको यहां से ये पॉइंट को देख लेते हैं, इसको घुमाना स्टार्ट करता हूं और पूरा एक चक्कर दे देता हूं, ठीक है, पूरा इस पॉइंट को। ओके, मैं इस पे मार्क कर लेता हूं ताकि थोड़ा सा पता लगे कि पूरा रोटेशन हो चुकी है या नहीं हो चुकी है। तो ये मैं इस पे मार्क कर देता हूं इस तरह से। ओके, ये मार्क कर दिया मैंने, ये मेरे पास मार्क है कि मैं स्ट्रेट ऐसे शुरू किया मैंने, ठीक है, स्ट्रेट ऐसे शुरू किया है और इसके इसको घुमाना स्टार्ट करता हूं, ठीक है, इसको घुमाना स्टार्ट करता हूं। ये आप कभी भी कोई भी नट टाइट करते हो तो ऐसे करते ही हो। तो ये घुमाना स्टार्ट करता हूं, घुमाया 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 और घुमाते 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 और ये एक सर, सर्कल पूरा कंप्लीट कर लिया, एक चक्कर पूरा कंप्लीट कर लिया। तो ये जितना अंदर चला गया नट, उसे ही तो कहते हैं लीड, लेड, जो भी आप बोलना चाहें, यही तो होता है। तो मेरे भाई क्या कहता है कि एक कंप्लीट रोटेशन पे एक्सिली कितना अंदर चला जाता है या बाहर आ जाता है, एक ही बात है। मैं हिंदी बोल रहा हूं इसलिए ये ये डेफिनेशन जो होती है ना वो कभी कॉन्फ्लिक्ट नहीं क्रिएट करती कि आपने तो ऐसा बोला था, हम मतलब इन्होंने तो एक्सिली मूव करने को बोल दिया, एक्सिली चाहे आगे की ओर जाए चाहे पीछे की ओर जाए। तो मैं क्या करता हूं, दोबारा देखो, ये हमारे पास घुमा घुमा और ये तो ये अंदर कितना चला गया, लेड है वो। अब इसको आप क्यों चाहिए हमें, ये भी सोचना चाहिए ना, क्यों चाहिए। ये एक बार में आगे कितना गया इतना पता लग गया, तो दस बार में कितना आगे चला जाएगा हमें पता लग जाएगा। ये देखो दस बार में, बीस बार में, तो हमें पूरी लेंथ का पता लग जाएगा कि कितने रोटेशन में ये खत्म हो जाएगी, कितनी रोटेशन में खत्म हो जाएगी। तो हमें इसलिए लेड का भी पता होना चाहिए, लेड का भी पता होना चाहिए, ठीक है। अब इसमें देखिए जो थ्रेड्स होते हैं वो सिंगल स्टार्ट होते हैं, डबल स्टार्ट होते हैं, ट्रिपल स्टार्ट भी होते हैं। तो जितने स्टार्ट नंबर ऑफ स्टार्ट होंगे उसके अकॉर्डिंग उसका लेड होता है। तो इसमें देखिए lead is equal to, lead is equal to the pitch in single start जितना पिच होगा उतना ही लेड होगा अगर वो सिंगल स्टार्ट है, ठीक है। Twice of the pitch in double start, double start है तो ट्वाइस, मतलब जितना आप नंबर ऑफ स्टार्ट होगा उतना ज्यादा वो गुना कर दीजिए पिच के साथ, उतने ज्यादा गुना पिच का होगा। ओके, नेक्स्ट है crest, it is the top surface of the thread. तो इस पॉइंट को, ऊपर वाले पॉइंट को कहते हैं क्रेस्ट, इस पॉइंट को कहते हैं क्रेस्ट। अब देखो हम पहाड़ी वगैरह में जैसे हम पढ़ते हैं ना, क्रेस्ट पॉइंट है उसका सबसे ऊपर का पॉइंट, पहाड़ की चोटी, तो पहाड़ी है तो भाई चोटी है उसकी, ऊपर वाला पॉइंट है, उसको हम क्या कहते हैं, क्रेस्ट कह देते हैं। अब बात वही है, हम पहाड़ की चोटी बोलने लग जाएं, अगर कह दें कि भाई इसकी चोटी कौन सी है तो बड़ा अजीब सा लगता है, कौन सी चोटी, कौन सी, क्या बात कर रहा है। तो हम क्रेस्ट बोलते हैं तो वाह क्या बात है, क्रेस्ट क्या, और डेफिनेशन भी इंग्लिश में, it is the top surface of the thread. भाई सबसे ऊपर वाला पॉइंट क्या कहते हैं, चोटी कहते हैं उसे, और क्या कह देते हैं, ठीक है ना। तो ये देखो next root, it is the bottom surface between the two flanks. तो देखिए ये पॉइंट जो होगा ये, ये है रूट, ये है रूट, तो इसको क्या कह देंगे हम, रूट। तो रूट हम हिंदी में बोले तो जड़, जड़ क्या होती है, नीचे ही होती है, तो ऊपर थोड़ा ना होगी, चोटी ऊपर होती है, जड़ तो नीचे ही होगी। तो जड़ ये है जड़, है ना, मुसीबत की जड़ नहीं, जड़ है, ठीक है, जड़ है, और जड़ तो भाई सबसे नीचे ही होगी, तो इसलिए ये रूट, ये पॉइंट आएगा। टू फ्लैंक्स, इसको हम कह देते हैं बेटा फ्लैंक्स, ये जो इंक्लाइंड सरफेस है ना, इसको हम फ्लैंक्स बोल देते हैं। ओके, तो दो फ्लैंक्स को, को के जो बॉटम पार्ट है उसको हम क्या कह देंगे, हमारे पास रूट बोल देंगे उसे। समझ आया सर? नेक्स्ट देखो angle of thread, it is the angle between the flanks of the thread. तो दो फ्लैंक्स के बीच का एंगल, उसको हम क्या कह देंगे, ये देखो ये एंगल, ये एंगल, इसको कहेंगे angle of thread, angle of of thread. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंगल ऑफ थ्रेड। ये कुछ इस तरह से आप ना नट को कभी ऐसा मत समझना, मैं एक मिनट आगे समझाता हूं आपको। ओके, यहां पे मैं रब कर लेता हूं थोड़ा सा, तो यहां पे मैं थोड़ा एक्सप्लेन करता हूं। देखो नट का एंगल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कुछ इस तरह से है कि मेरे भाई आप कभी ना पहाड़ों में जाओ, ये पहाड़ की चोटी है, ठीक है, क्रेस्ट पॉइंट है, तो ये अगर आप चढ़ोगे ना तो भाई यहां से घुमाएगा, यहां घुमाएगा, यहां घुमाएगा, यहां घुमाएगा, यहां घुमाएगा, फिर ऊपर लेके जाता है। कई कई लोग इतने अनपढ़ हैं, वो कहेंगे भाई ये सीधा क्यों नहीं बना सकते, ऐसे कह देंगे, घुमा के कहेंगे यार ये सीधा क्यों नहीं लेके जाते। भाई इतना दम है, कोई दुनिया की कार ऐसी नहीं बनी कि ऐसे ही चढ़ा दे, इतनी चढ़ाई चढ़ जाए सीधा ऐसे, <laughs> कार ऐसे ऐसे थोड़ा होता है। तो हमें धीरे धीरे ऊपर चढ़ना पड़ता है ना। इसी तरह नट होता है हमारे पास, नट में भी हमारे पास एंगल होते हैं कि ना हमारे पास जो नट चढ़ रहा है ना, देखो ये ये धीरे धीरे ऊपर चढ़े, अब देखो ये मैं एक तरह से ये बना के दिखाता हूं आपको, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से बना देता हूं। एक और नट बनाता हूं जिसमें थोड़ा सा एंगल अलग बनाता हूं। ओके, एक और बनाता हूं और उसमें एंगल थोड़ा सा अलग बना दूंगा, और यहां पे मान लीजिए मैं इस तरह से एंगल बनाता हूं, ठीक है, इस तरह से, इस तरह से। अब ये चढ़ाई चढ़ना है, देखो ये चढ़ाई चढ़ने जैसा है, तो ये जब चढ़ेगा ना नट बहुत मुश्किल है इसमें। तो ये जो इजीनेस एंगल मतलब धीरे धीरे ऊपर चढ़ना, तो ये आपको समझना पड़ेगा। ये उसी तरह से है जैसे कार हमारी चढ़ेगी इसके ऊपर तो बड़े आराम से चढ़ जाएगी, इसके ऊपर कार चढ़ेगी तो बड़े आराम से चढ़ जाएगी, इसके ऊपर मुश्किल होगा कार को चढ़ना, ठीक है, इसके ऊपर मुश्किल होगा कार को चढ़ना। इसी तरह नट एंड बोल्ट में भी हमारे पास होता है, स्क्रू थ्रेड्स में हमारे पास होता है। तो हमारे पास एंगल, एंगल ऑफ थ्रेड इस तरह से इंक्लाइन करने के बजाय हमें इसको सीधा करके देखें तब हमें ज्यादा समझ आता है कि एंगल कितना रखना चाहिए। ओके, आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ रहा है, ठीक है। और इसी तरह की सारी देखो सिलेबस आपको अगर पूरा चाहिए, ठीक है, तो थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ता है। App Download कीजिए, ऐप में सारे कोर्सेज हैं आपके पास, पूरा सिलेबस मिलेगा, कोई ऐड नहीं आएगी, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आनी उसमें, क्योंकि वो वहां पे अपनी ऐप है, वहां पे गूगल की कोई ऐड नहीं आने वाली, पूरा सिलेबस मिलेगा। और आज का जो इन्वेस्टमेंट है भाई, सारी जिंदगी वो आपको एक तरह से जिंदगी प्रदान करेगा, सारा रोटी प्रदान करेगा, ठीक है, घर प्रदान करेगा। तो आज की इन्वेस्टमेंट कल को फायदा देगी। ओके, App Download करें, आइए पूरा कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो जल्दी से App Download करें और मिलते हैं ऐप में।